नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Hitech Sharma में। दोस्तों, आजकल लगभग सभी लोगों के बैंक अकाउंट्स हैं। पहले के समय में बहुत बार आपको बैंक अकाउंट का बैलेंस चेक करने के लिए अपने नज़दीकी एटीएम या फिर ब्रांच में जाना पड़ता था, जिससे आपका कीमती समय यूं ही बेकार हो जाता था। दोस्तों, आज के समय में बिना ब्रांच या एटीएम में जाए आप अपने बैंक अकाउंट का बैलेंस चेक कर सकते हो, वो भी अपने सिंपल या फिर एंड्रॉयड फ़ोन से। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसी ही एक ट्रिक बताऊंगा जिससे कि आप घर बैठे ही अपने बैंक का बैलेंस चेक कर सकते हो। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे द्वारा अपलोड की गई लेटेस्ट वीडियो का अपडेट आप सभी को समय समय पर मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जल्दी से जल्दी शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। दोस्तों, यदि आप यूपीआई ऐप यूज़ करते हो तो आप वहां से भी अपने बैंक अकाउंट का बैलेंस चेक कर सकते हो, लेकिन दोस्तों उसके लिए आपको इंटरनेट या फिर स्मार्टफोन की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन हमारे बहुत से भाई बहन ऐसे हैं जिनके पास स्मार्टफोन नहीं है, वे सिंपल फ़ोन यूज़ करते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल रहने वाली है, फिर चाहे आप एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हो या फिर आप सिंपल फ़ोन यूज़ करते हो। दोस्तों, बस आप एक मिस कॉल करके अपने बैंक अकाउंट का बैलेंस चेक कर सकते हो। दोस्तों, कई बार किसी बैंक के बैलेंस चेक करने का नंबर बदल जाता है, इसलिए यदि किसी बैंक के बैलेंस चेक करने का नंबर बदल गया है या फिर काम नहीं कर रहा है तो comment करके दोस्तों हमें बताइएगा ज़रूर, ताकि हम उस नंबर को अपडेट कर सकें और हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स या फिर comment बॉक्स में वो नया नंबर मिल जाएगा, ताकि हमारी ऑडियंस भी अपडेटेड रह सके। दोस्तों, केनरा बैंक के उपभोक्ताओं को अकाउंट बैलेंस जानने के लिए zero nine zero one five four eight three four eight three पर मिस कॉल करना होगा। और यदि दोस्तों आप मिनी स्टेटमेंट जानना चाहते हो तो आपको zero nine zero one five seven three four seven three four पर मिस कॉल करना होगा। दोस्तों, इस मिनी स्टेटमेंट में आपको लास्ट फाइव लेन देन जो आपने की होगी उसकी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। यदि आप अपने मिनी स्टेटमेंट हिंदी में जानना चाहते हो तो दोस्तों उसके लिए आपको zero nine zero one five six one three six one three पर कॉल करना होगा अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की कंप्लीट वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपकी समझ में आ चुकी होगी, वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, हमारी वीडियो को लाइक और comment जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप सभी को लेटेस्ट अपडेट समय समय पर मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।